Hello friends, so welcome to technical Jazbaa. जैसा कि आप सभी को पता है कि MS Word का सीक्वेंस चल रहा है और MS Word की पिछली वीडियोस को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं या फिर प्लेलिस्ट में जाकर के माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के सभी वीडियोस को देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताने वाला हूं। MS Word में किसी भी डॉक्यूमेंट्स को कैसे करते हैं प्रिंट और कैसे करते हैं उसका Page setup, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसे आप ध्यान से देखेंगे। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को।
आज हम लोग सीखेंगे MS Word 2016 में डॉक्यूमेंट्स पेज को प्रिंट करना और Page setup करना। तो Page setup करने के लिए तो लेआउट टैब में दिए गए Page setup ग्रुप के ज़रिए भी पेज को सेटअप किया जा सकता है, लेकिन इससे बेहतर है कि हम लोग File menu के प्रिंट ऑप्शन पर चलते हैं। तो यहाँ से हम लोग Page setup भी कर सकते हैं और प्रिंट भी ले सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि राइट साइड में पेज का प्रीव्यू दिखता है और कितना पेज है वो आप नीचे देख सकते हैं। 12 पेज का डॉक्यूमेंट्स है जिसमें फर्स्ट पेज को प्रीव्यू कर रहा है ये, और लेफ्ट साइड में ये सारे सेटिंग्स हैं। तो सबसे ऊपर दिया हुआ है प्रिंट। जैसे ही हम प्रिंट पर क्लिक करते हैं तो ये प्रिंटर के लिए प्रिंट को तुरंत इन्फॉर्मेशन देता है और प्रिंटर से प्रिंट निकलना शुरू हो जाएगा। चारों पेज को अगर हम प्रिंट करना चाहते हैं तो कितना कॉपी, मान लिया कि हमें चार लोगों को ये देना है तो बारह पेज का चार सेट चाहिए, तो हम यहाँ कर देते हैं स्पिन करके फोर, या फिर यहाँ हम लोग टाइप भी कर सकते हैं। मान लिया हमें दस चाहिए तो दस लिख सकते हैं, या स्पिन करके हम कम ज़्यादा दोनों कर सकते हैं। हल्का तो यहाँ कॉपीज़ डिसाइड कर सकते हैं। नीचे आते हैं तो दिया हुआ है प्रिंटर। अब यहाँ सबसे पहले हमें ये डिसाइड करना होता है किस प्रिंटर से हमें प्रिंट करना है। तो अगर आपके computer में या laptop में एक से ज़्यादा प्रिंटर इंस्टॉल हैं तो वो सारे ऑप्शन यहाँ दिखेंगे, अगर एक है तो एक ही दिखेंगे। तो किस प्रिंटर से अभी प्रिंट आप देने वाले हैं या कौन सा प्रिंटर अभी आपके सिस्टम से कनेक्ट है वो आप यहाँ से पहले सेलेक्ट कर लें। मान लिया कि यहाँ दो प्रिंटर हैं, ये सब तो बाय डिफ़ॉल्ट आता है। आ, ये दो प्रिंटर इंस्टॉल है और ये जो ब्लू टिक दिख रहा है ना, ये बाय डिफ़ॉल्ट इससे प्रिंट ले लेगा अगर सेटिंग चेंज नहीं किया जाए तो, या आप चाहें तो इससे ले लें। और एक चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ ऑफलाइन लिखा है, तो ऑफलाइन लिखने का मतलब है कि अभी इससे कोई प्रिंटर कनेक्ट नहीं है या जो प्रिंटर कनेक्ट है वो ऑफ है। तो कनेक्शन नहीं होता है सिस्टम से तो वो ऑफलाइन होता है, और अगर कनेक्शन बना हुआ है प्रिंटर के साथ तो यहाँ ऑनलाइन लिखेगा, तो जो भी ऑनलाइन हो आप उसे प्रिंट ले सकते हैं। मान लीजिए ऑप्शन का मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ दिया हुआ है प्रिंटर प्रॉपर्टीज़। तो प्रिंटर प्रॉपर्टीज़ थोड़ा अलग-अलग प्रिंटर का डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ होता है और यहाँ से आप लोग वो भी डिसाइड कर सकते हैं कि ब्लैक एंड वाइट करना है, यानी ग्रे स्केल में करना है, कलर में करना है और प्लेन पेपर करना है, फास्ट करना है, मतलब कैसा प्रिंट करना है वो अलग-अलग प्रिंटर की सेटिंग होती है। जैसे वो वैसे भी कॉमन चीज़ नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंट है, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप वो नहीं जानते हैं तो भी आप प्रिंट ले सकते हैं।
सेटिंग में हम देखते हैं क्या क्या सेटिंग है। तो सबसे पहला ऑप्शन जो दिया हुआ है वो है print all pages. Print all pages मतलब कि 12 पेज का डॉक्यूमेंट्स है तो वो 12 के 12 पेज को प्रिंट कर देगा। अब यहाँ से हम लोग देख सकते हैं कि और कौन-कौन से ऑप्शन हमारे पास हैं। तो प्रिंट सिलेक्शन, अगर हम डॉक्यूमेंट्स में कुछ टेक्स्ट सेलेक्ट करके आते तो ये हाईलाइट दिखता, बट हमने कोई भी टेक्स्ट सेलेक्ट नहीं किया है इसलिए वो हाईलाइट नहीं है फ़िलहाल। तो यहाँ नीचे देख सकते हैं तो दिया हुआ है प्रिंट करंट पेज। तो जो करंट पेज यहाँ प्रीव्यू हो रहा है, मतलब फर्स्ट पेज या फोर्थ सिक्स जो भी खुला होता है उसे वो प्रिंट कर देगा। कस्टम प्रिंट पर अगर हम क्लिक करते हैं तो कस्टम प्रिंट में यहाँ हमें प्रिंट करने के लिए देता है कि आप पेजेस सेलेक्ट कर लें। जैसे मैंने वहाँ कर्सर रखा तो आप देख सकते हैं कि नीचे दिया हुआ है कि किस तरीके से आप एग्जाम्पल में दे सकते हैं, one comma three comma five dash twelve ऐसे करके आप जो है कि मतलब कॉमा दे दे करके आप जितने पेज को प्रिंट करना चाहते हैं कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं पहले पेज को पेज प्रिंट को करना चाहता हूँ, फिर चौथे पेज को करना चाहता हूँ comma four comma six comma nine ऐसे करके हम प्रिंट करना चाहते हैं। तो कस्टम प्रिंट करके ये डिसाइड कर सकते हैं कि कौन-कौन सा पेज हमें चाहिए। चलिए अब इसके बाद जो है इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है नीचे क्या हुआ कि only print odd pages, only print even pages. तो अभी प्रिंट मार्कअप पे है, पहले ऑड को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो इससे होगा कि आपका one three five seven nine eleven ऐसे करके प्रिंट हो जाएगा। फिर हम सभी पेज को उलट करके लगा देते हैं और पलट के लगाने के बाद यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं प्रिंट इवन पेजेस। अब इवन पेज लेने से क्या होता है कि यहाँ पर आप जस्ट वन के पीछे टू, थ्री के पीछे फोर, फाइव के पीछे सिक्स अपने आप सेट होकर के वो प्रिंट हो जाता है। अब लेते हैं नीचे दिया हुआ है प्रिंट वन साइडेड। कुछ प्रिंटर आते हैं जिनमें दोनों तरफ एक साथ प्रिंट कर सकता है। तो यहाँ हम ले सकते हैं कि अगर दोनों तरफ आपको प्रिंट करना है तो यहाँ कर सकते हैं manually print on both sides, यानी दोनों तरफ प्रिंट करना है तो, वरना ज़्यादातर तो ये प्रिंट वन साइडेड ही रहता है। चलिए नीचे आते हैं कोलेटेड। ये कोलेट बड़ा काम का चीज़ है। कोलेटेड क्या होता है कि जैसे आप यहाँ सीक्वेंस सेट कर सकते हैं कि आपका पेज जो है वो कैसे प्रिंट हो। फॉर एग्जांपल हमें ये 12 पेज हैं और 4 लोगों को अगर प्रिंट करना है तो हमने 4 यहाँ सेलेक्ट कर लिया, तो ये प्रिंट कैसे करेगा। अब कोलेटेड अगर है तो कोलेटेड में ये प्रिंट ऐसे करेगा कि वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके 12 पेज कर देगा प्रिंट, फिर 1 से लेकर के 12 तक प्रिंट पेज करेगा, फिर 1 से लेकर के 12 तक ऐसे ये पेज प्रिंट होगा, डॉक्यूमेंट्स प्रिंट करेगा।
अगर अनलोकेटेड कर देते हैं तो ये क्या करेगा कि एक नंबर पेज को चार पेज निकाल देगा, फिर दो नंबर को चार पेज, फिर तीन नंबर को चार पेज, ऐसे करके प्रिंट करेगा। तो दोनों की नौबत आती है। अब नीचे आते हैं तो ये दिया हुआ है ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन के अंदर दो ऑप्शन है, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप। लैंडस्केप सेलेक्ट कर लेते हैं तो ये पेज कुछ इस तरह का प्रिंट होगा, मतलब ये क्षैतिज में हो गया और वो ऊर्ध्वाधर था। तो ये अभी हॉरिजॉन्टली हो गया। ये पेज जो है चौड़ाई में मतलब ज़्यादा है और लंबाई में कम है, यानी कि हाइट कम और विड्थ ज़्यादा है। और पोर्ट्रेट में क्या है कि हाइट ज़्यादा और विड्थ कम होते हैं, तो बाय डिफ़ॉल्ट ये पोर्ट्रेट होते हैं ओरिएंटेशन में सेलेक्ट। अब उसके आते हैं नीचे तो दिया हुआ है लेटर। बाय डिफ़ॉल्ट जो डॉक्यूमेंट्स में आ, पेज का जो साइज़ होता है वो लेटर साइज़ होता है, और लेटर का जो साइज़ होता है वो होता है eleven sorry eight point five into eleven inch, यानी कि साढ़े आठ बाई ग्यारह। ऐसे में मतलब आप यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी देख रहे हैं वो eleven point sorry five eight point five inch है, और ऐसे आप हाइट जो देख रहे हैं वो है एलेवन इंच। ये है लेटर का साइज़, तो बाय डिफ़ॉल्ट लेटर सेलेक्ट रहता है। लेकिन हम लोग ज़्यादातर जो प्रिंटर में यूज़ करते हैं पेज वो ए फोर साइज़ यूज़ किया जाता है, तो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं ए फोर। तो यहाँ ए फोर ले लेते हैं, तो यहाँ एम एम में दिखा रहा है और नीचे आपको इंच में दिखा रहा है। तो ये इंच में क्या है eight point two seven into eleven point six nine, यानी कि इसका जो विड्थ है वो थोड़ा कम हो गया और हाइट जो है वो लेटर से ज़्यादा हो गया। तो हाइट थोड़ा ज़्यादा बढ़ाने की वजह से बल्कि इसमें डॉक्यूमेंट्स में कंटेंट्स और ज़्यादा आएगा लेटर के अपेक्षा। तो समझ गए होंगे कि बात क्या है। अब इसमें जो है कि ज़्यादातर यूज़ जो होता है वो ए फोर होता है या लेटर भी यूज़ होता है, और इसमें एक लीगल जो है वो भी ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। लीगल और लेटर में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन लेटर का भी जो साइज़ है वो 8.5 है, लीगल का भी जो है 8.5 है, यानी कि विड्थ उतना ही है, हाइट ये ज़्यादा है 11 इंच है और ये 14 इंच है। तो एक सेम प्रिंटर से लेटर, लीगल या ए फोर को प्रिंट किया जा सकता है, क्योंकि विड्थ जो है वो उसके अंदर आ जाएगा, हाइट चाहे जितना भी लंबा हो या छोटा हो। इन्वेलप वगैरह के लिए आप अलग-अलग साइज़ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये है आपके पेज का साइज़ सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन। अब आते हैं नीचे, यहाँ मार्जिन देख सकते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है ये होता है नॉर्मल, और नॉर्मल में इसका बाय डिफ़ॉल्ट साइज़ जो है वो top bottom right left one inch का मार्जिन होता है, यानी एक एक इंच चारों तरफ हाशिए छूटा होता है आपके पेज पर। लास्ट कस्टम यहाँ दिख रहा है, मतलब लास्ट में ये सेटिंग किया गया है, वो नीचे से कस्टम करना होता है। चलिए इसको समझ लेंगे। नेक्स्ट नीचे जो दिया हुआ है वो है नैरो। नैरो में क्या होता है, जस्ट हाफ कर देता है, मतलब वन इंच चारों तरफ था, ये इसमें ज़ीरो पॉइंट फाइव इंच हो गया, यानी कि हाफ इंच चारों तरफ रह जाता है। देख सकते हैं प्रीव्यू में, प्रीव्यू आपको दिख रहा है। चलिए आगे देखते हैं। मॉडरेट, मॉडरेट में क्या होता है कि टॉप और बॉटम जो है वो जैसा वन इंच बाय डिफ़ॉल्ट रहता है वो रहेगा, लेकिन लेफ्ट और राइट को थोड़ा सा कम कर देता है मार्जिन, यानी कि 7.5 और 7.5।
मतलब zero point seven five, zero point seven five, sorry, हाँ। वाइट के बारे में बात करते हैं तो वाइट में जो है टॉप पर वन इंच, बॉटम में वन इंच, लेफ़्ट और राइट का जो है मार्जिन ज़्यादा हो जाता है। तो देख सकते हैं लेफ़्ट और राइट से मार्जिन ज़्यादा है। अब आता है सबसे नीचे जो है वो है दिया मिरर्ड। मिरर्ड क्या होता है कि ये जब बुक बैंड करना होता है, मतलब बुक वाइज पेज को प्रिंट करना है या उसको निकालने के बाद पिनअप वगैरह करना है, तो हम लोग मिरर्ड में प्रिंट कर लेते हैं। यहाँ आप प्रीव्यू को देख भी सकते हैं कैसे प्रिंट होगा। टॉप में वन इंच है, बॉटम में भी वन इंच है, बट नीचे जो आप देख सकते हैं तो लेफ्ट और राइट ऑप्शन नहीं लिखा हुआ है। इनसाइड आउटसाइड, आउटसाइड में तो वन इंच है लेकिन इनसाइड में वन पॉइंट टू फाइव है। अब देखिए इनसाइड को समझेंगे कि क्या है। अगर हम इन दोनों को चाहते हैं कि बैंड करना, तो इधर जो है ज़्यादा जगह होना चाहिए क्योंकि इधर का जो है वो बैंड करने के लिए एरिया चाहिए, और इधर दूसरे वाले पेज में आए तो इसमें इधर की तरफ हमें ज़्यादा मार्जिन चाहिए। तो ये कहने का मतलब है कि जो अंदर की तरफ पड़ रहा है वो होता है इनसाइड, इसमें भी जो अंदर की तरफ वो इनसाइड है। तो दोनों पेज में अलग-अलग तरफ है। इस पेज में राइट साइड में इनसाइड है और इस पेज में लेफ्ट साइड में इनसाइड है। तो जो इनसाइड में है उस साइड में ज़्यादा मार्जिन होगा और आउटसाइड में नॉर्मल जो होता है वन इंच वो रहेगा। तो आप समझ गए होंगे इनसाइड क्या होता है। चलिए अब देखते हैं इसके नीचे दिया हुआ है कस्टम मार्जिन। टॉप में वन इंच है, बॉटम में वन इंच है, लेफ्ट में वन इंच है, राइट में वन इंच है। आप चाहें तो यहाँ से अलग-अलग साइज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से स्पिन भी कर सकते हैं इसको, या फिर आप डायरेक्टली टाइप भी कर सकते हैं। तो जिधर भी आपको ज़्यादा मार्जिन बढ़ाना हो या घटाना हो, नहीं चाहिए ज़्यादा, राइट में कम करना है, लेफ्ट में ठीक है, टॉप में ठीक है और बॉटम में बट कम करना है, तो आप चाहें तो कम ज़्यादा जिधर चाहे उधर कर सकते हैं। अब उसके नीचे आते हैं तो दिया हुआ है गटर। ये थोड़ा सा अलग सा है ऑप्शन, अगर आप लोगों ने पहले नहीं देखा हो तो न्यू लगेगा। आज ये आप सही पढ़ रहे हैं, ये है गटर। गटर मतलब आप समझ रहे हैं क्या होता है। देखिए गटर पेज की उसमें ज़रूरी होती है, जैसे हम लोग कोई बुक या कॉपी, स्पायरल कॉपी या बुक आपने देखा होगा कि एक तरफ से उसमें पंच किया जाता है या फिर होल करके उसमें स्प्रिंग की तरह लगा होता है, तो उसके लिए या तो टॉप से करते हैं या फिर लेफ़्ट से करते हैं। तो इन दोनों में से किसी एक साइड में वो एरिया ज़्यादा होना चाहिए। तो वो एरिया बढ़ाने के लिए, मतलब आपको कितना एरिया पंचिंग के लिए चाहिए वो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर देख सकते हैं पंचिंग के लिए कितना चाहिए। ये प्रीव्यू दिख रहा है आपको, देखिए थोड़ा सा बढ़ा लिया मैंने, और ले लेते हैं।
तो वन इंच पूरा लेना है तो वन इंच ले लो, चाहे ज़ीरो पॉइंट फाइव करते हैं। तो ये इतना एरिया मैंने इधर एक्स्ट्रा कर लिया। अब ये साइड कहाँ है, तो लेफ़्ट में है, तो लेफ़्ट से हमने स्पैरिंग करना है। अगर टॉप से करना है तो टॉप, आपने देखा होगा कुछ डायरी वगैरह जो ऊपर से रहता है। तो इस तरह से ये दो ऑप्शन इसमें है, लेफ़्ट या टॉप में हम स्पैरिंग करने के लिए गटर बढ़ा सकते हैं। समझ गए होंगे गटर क्या है। नीचे ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन जस्ट हम लोगों ने पहले देखा है, ओरिएंटेशन में पोर्ट्रेट लैंडस्केप होता है, आप यहाँ भी प्रीव्यू देख सकते हैं पोर्ट्रेट लैंडस्केप का। अब आते हैं नीचे, तो पेजेस नाम का जो है ऑप्शन है, इसमें मल्टीपल पेजेस है। अगर आपको मल्टीपल पेजेस प्रिंट करना है तो नॉर्मली प्रिंट करना है, नॉर्मल रहने देते हैं, और ज़्यादातर नॉर्मल ही यूज़ होता है। मिरर क्या है, मिरर आप समझ चुके हैं, मिरर मार्जिन के अंदर भी आपको वहाँ दिखा था जिसमें इनसाइड आउटसाइड होता है। तो यहाँ मिरर ऐसे इनसाइड, इसका इनसाइड ये, इसका इनसाइड ये, तो ऐसे मिरर में जो है कि इनसाइड को हम लोग ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, जिस तरह का आप जैसा चाहें सेटिंग कर सकते हैं। वैसे बाय डिफ़ॉल्ट जो इनसाइड ज़्यादा होता है मिरर में। टू पेजेस पर शीट, मतलब एक ही शीट पर दो पेज को प्रिंट करेगा। नेक्स्ट जो है वो है बुक फोल्ड। बुक फोल्ड जो है ये हमेशा लैंडस्केप में प्रिंट होता है, पोर्ट्रेट में नहीं होगा। पेज के लैंडस्केप में हाफ पेज पर कुछ कंटेंट्स और हाफ पेज पर उसके आगे का कंटेंट्स प्रिंट कर देता है, ताकि आप इजीली उस पेज को ऐसे फोल्ड करेंगे तो वो एक जस्ट बुक की तरह बन जाएगा। मतलब एक ही पेज पर आप चाहेंगे तो बना सकते हैं कि फोल्ड करने पर वो सॉलिड सेट हो जाए। ये लैंडस्केप में होता है, पोर्ट्रेट में नहीं होगा। आप पोर्ट्रेट पर क्लिक करना चाहेंगे नहीं काम करेगा। समझ गए बात को? तो यहाँ से आप जो है कि बुकलेट सेट्स कर सकते हैं, कितना चाहिए आपको शीट। चलिए बार कैफ यहाँ से हम इसको कर लेते हैं नॉर्मल। तो उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे यहाँ तक ऑप्शन। सेट एज डिफ़ॉल्ट कर दें तो जो भी सेटिंग हम लोग चेंज किए होंगे वो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाता है। तो ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग हो गया, आप बात समझ गए होंगे उम्मीद है। अब लेआउट में जो सेटिंग है वो मार्जिन, ओरिएंटेशन, साइज़ ये बिल्कुल सेम है और इसके बारे में आप समझ चुके होंगे, इससे ज़्यादा चीज़ आप वहाँ समझ चुके हैं। अब ये कॉलम ब्रेक, लाइन नंबर और हाइफनेशन क्या है इसके बारे में मैं अगली वीडियो में बनाऊंगा, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। आ, ब्रेक में कई सारे ऑप्शन हैं जिसके बारे में डिटेल हम लोग समझेंगे अगली वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।